नमस्कार, दोस्तों आज मैं आपको देने वाली हूँ एक ऐसा मैजिकल नमबर और एक ऐसा मैजिकल स्विच वर्ड जिससे कि आप अपने मन की ख्वाइश को पूरा कर सकते हैं एक ऐसा switch word जो किसी भी ख्वाईश को पूरा करनी के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो पहला जो switch word है वो है charm C-H-A-R-M, charm charm एक ऐसा switch word है जिसको आप किसी भी ख्वाईश को पूरा करनी के लिए chant कर सकते हैं इसमें कोई बंधर नहीं है कि ख्वाईश आपकी किस तरह की होगी तब आप charm को chant करेंगे चाहे आपकी money से related ख्वाईश हो, job के लिए ख्वाईश हो, किसी रिष्टे के लिए ख्वाईश हो, कोई competition, games जीतने के लिए ख्वाईश हो कोई भी आपकी ख्वाईश हो, जो भी आपका दिल चाहता है, उसको पूरा करनी के लिए जो एक switch word है, वो है charm switch words के लिए मैं हमेशा बताती हूँ, कभी भी ये जरूरी नहीं है कि आपने पूरा switch phrase बनाया हो, बड़ा सा 3-4 switch word जोड़े हो बिल्कुल जरूरी नहीं है, एक अकेला single switch word भी उतना ही effective होता है, जितना पूरे 3-4 word को जोड़ने के बाद जो आप switch phrase बनाते है तो charm एक ऐसा ही switch word है, जो कि अकेले अपने आप में इतना effective है कि किसी भी ख्वाईश को पूरा करने के लिए आप charm switch word को chant कर सकते है तो मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताने जा रही हूँ कि आप किसी भी ख्वाईश के लिए कैसे switch word को इस्तेमाल करें और कौन सा और number कैसे इस्तेमाल करें वो मैं आपको बताऊँगी, देखिए आपको क्या कर लेना है? आपने छोटा सा कागज लिया, कागज लिखने के बाद आपने अपनी ख्वाईश लिख लिए जो भी आपके मन की ख्वाईश है, जो भी wish आप पूरी करना चाहते हैं, उस wish को आपने लिख लिया, आपने लिखा I am happily enjoying my married life, family life, जो भी, मैं बहुत खुशी-खुशी, मान लिजे आपके relationship में कोई परेशानी है या husband के साथ में, या बच्चों के परिवार में, जो भी, किसी तरह की भी परेशानी है तो आपने उस ख्वाईश को लिख लिया कागज में, कि आप अपने परिवार के साथ बहुत खुशी-खुशी जीवन enjoy कर रहे हैं इस तरह से आप एक कागज में लिख लें, और जो भी आपके ख्वाईश हो, उसको ऐसा लिखें कि आप वैसा कर चुके हैं, या आप वैसा कर रहे हैं आप नौकरी पाना चाहते हैं, तो आप बहुत खुशी-खुशी उस नौकरी को कर रहे हैं इस तरह से ख्वाईशे लिखी जाती है, affirmation कैसे बनाते हैं, ये मैंने एक वीडियो बना के सिखाया है, तो affirmation कैसे आपको बनाना है, कैसे आप line लिखेंगे, आप उस वीडियो को देखके इसको बना ले, बनाने के बाद अब healing code, तो कौन सा ऐसा healing code है जो आपके मन की हर ख्व ख्वाईशों को, hurts, desire को पूरा करनी के लिए हम use करते हैं, तो आपको क्या करना है, जैसे आपने ये कागज में अपनी ख्वाईश लिखी, हिंदी में लिखे या इंग्लिश में लिखे, जिस भी भाषा में आप comfortable है, माली जी आप बंगला में comfortable है, तो आप बंगला language लिख दिया, number जो कि इस wish को और वजन देगा, इस wish को पूरा करने के लिए, अब आप इस paper को fold करें, इस paper को fold करने के बाद, आप इसको घर में अपने northwest corner में कहीं भी रख दीजिए, अगर आपके पास माल लीजिए, कोई silver color का, या कोई metal का कोई box हो, मतलब उस corner का जो element है, वो metal है, तो आप कुछ अगर metal का आपके पास कुछ होता है, धातु का, कुछ लोग मुझे बोलते हैं कि मैम आप English में बताते हो, हिंदी में भी बताए, तो metal मतलब कि कोई भी धातु का हो, आपके पास किसी भी, माली जी आपके पास steel भी है, या कुछ भी है, पीतल है, स्टील है, को कोई भी एक डिब्बा ले चोटा सा उस डिब्बे में आपने ये कागज रख देना है और घर के नौर्थ वेस्ट कॉर्णर में इसको रखते उत्तर पश्चिम जिसको हम बोलते हैं उसमें आप इसको रखते हैं अपने लिविंग रूम के आसान होता है कि हम अपने 1176 आपने नंबर लिखा है वो आप अपने लेफ्ट बॉडी पार्ट पे लिखेंगे अपने लेफ्ट हैंड पे आप लिखेंगे 1176 आपको किसी भी कलर के पैन से अपने उल्टे हाथ में ये नंबर रोज लिखना है किसी भी कलर के पैन से लिख ले कलर से उतना फर्क नहीं करना है तो आप कैसे करेंगे बिलकुल गिनने में दिमाग न लगाईए कि हम कितने बार काउंट करें आप जितना जादा कर सकें उतना जादा करिए उतना फास्ट रिजल्ट आएगा तो आप कैसे बोलेंगे चार्म, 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 ऐसे लगातार मन में बोलिए, जब भी आपको एक बार शुरू करने से पहले, अपनी ख्वाइश आप डिसाइड कर लें, कि मेरी ये ख्वाइश है, इस ख्वाइश को पूरा करने के लिए मैं ये चैंटिंग कर रहा हूँ, ये लगातार चैंटिंग करें, देखिए, कुछ लोगों को बहुत फास्ट रिजल्ट आ जाते हैं, कुछ लोगों को थोड़ा समय भी लगता है, तो दो दिन, चार दिन करके छोड़ देने से कभी रिजल्ट नहीं आता, कोई भी आप काम करें, तो उसको लगातार आप फॉलो करें, एक-दो महिने आम फॉलो करते चाहिए, या जब तक रिजल्ट ना आ चाहे, आप उसको फॉलो करें, हार ये मत, अगर पंद्रा दिन में रिजल्ट नहीं आया, तो आप हार गया, कम कर दिया या बंद कर दिया, ऐसा ना करीं, किसी किसी को देर से रिजल्ट आता है, अपने दिमाग को भेजते रहेंगे तो वो चीज़ों से accept करनी ही पड़ेगी कि आपकी ख्वाइश यह है कि आप पूरे परिवार के साथ खुश रहते हैं या खुश रहें तो आपके brain में वो vibrations जरूर जाएंगी जो आप switch words से numbers से affirmation से भेज रहे हैं तो आप इस तरह इन तीनों को मिलाकर अपनी किसी भी ख्वाइश को पूरा करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं पेशिंस की जरूरत है पेशिंस के साथ जब तक ख्वाइश पूरी नहों तब तक इन सारी चीज़ों को इस्तेमाल करते रहें जो डिबबे में आपने यह slip बना इसको पूरा कर सकते हैं थैंक यू दोस्तो कर दो